Foodie, welcome to my channel. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं गुड़ की बहुत ही इंटरेस्टिंग रेसिपी। बस दो इंग्रेडिएंट्स में बनकर रेडी हो जाती है पाँच मिनट में और हेल्दी बहुत होती है। अभी जैसे कि ठंड आ रही है, ठंड में तो गुड़ बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, हमारे बॉडी को गर्म रखती है। तो ये रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पे एक कटोरी गुड़ लेंगे और उसको एक पतीले में डाल देंगे। सेम कटोरी से हम लोग जितना गुड़ लिए हैं तीन कटोरी पानी डाल देंगे इसमें। पानी डालने के बाद हम लोग गुड़ को और पानी को अच्छे तरीके से मिला देंगे। यहाँ पे आप चाहे तो गुड़ दरदरा भी यूज़ कर सकते हैं, जिससे क्या होगा कि जल्दी पानी में इसे इसमें मिल जाएगा। और अगर आप थोड़ी गुठली वाली गुड़ यूज़ करें तो पाँच से सात मिनट इसे फूलने के लिए अलग रख दें और उसके बाद ही यूज़ करें। तो देखिए मैंने यहाँ पे पाँच मिनट इसे छोड़ दिया था और गुड़ जो है वो पानी में अच्छे तरीके से मिल चुकी है। तो ये हमारा ये रेडी हो चुका है, इसमें एकदम एक भी गुठली वाली गुड़ नहीं है। अब हम लोग इसमें आटा डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने गेहूं का आटा यूज़ किया है। आप मैंने यहाँ पे जितना गुड़ लिया था उससे डबल क्वांटिटी में मैंने यहाँ पे आटा लिया है। मतलब एक कटोरी गुड़ में दो कटोरी आटा डालकर हम लोग इसे कंटिन्यू मिक्स कर देंगे। आटा डालने के बाद कंटिन्यू इसे मिक्स कर देंगे। आप चाहे तो वो विस्कर की मदद से भी इसे मिक्स कर सकते हैं और अगर आप किसी चम्मच की मदद से कर रहे हैं तो दो से तीन मिनट में अच्छे तरीके से मिक्स हो जाएगी। तो यहाँ पे देखिए मैंने इसको मिक्स कर दिया है, दो मिनट मुझे लगा और ये अच्छे तरीके से एकदम बैटर रेडी हो गया है। थिक कंसिस्टेंसी में आपको इस बैटर को बनाना है, ना ज़्यादा पतला करना है ना ज़्यादा गाढ़ा करना है। तो यहाँ पे देखिए ये हमारा बैटर रेडी हो चुका है। अब हम लोग इसे इसका जो cheela बना लेते हैं। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे पैन चढ़ाया। अब इसमें आपको कुछ भी डालने का दरकार नहीं है। आप चाहे तो इसमें बारीक कट करके ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, बट इस तरीके से बनाए बहुत ही टेस्टी बनती है। यहाँ पे मैंने पैन लिया है, आप कोई भी तवा यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे बस तेल को मैंने ग्रीस कर लिया था ब्रश की हेल्प से और उसके बाद इसमें डाल दिया। बहुत ही कम तेल में ये रेसिपी बनकर रेडी हो जाती है और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो देखिए ये एक तरफ से लाल हो चुका है। मैंने मीडियम टू लो फ्लेम पे इसे बनाया है और cheela को मैंने हल्का पतला ही रखा है। अब हम लोग इसे पलट देंगे।
दोनों तरफ से हम लोग इसी तरीके से इसे लाल कर लेंगे और दो से तीन मिनट लगता है और ये cheela बनकर रेडी हो जाता है और बहुत ही टेस्टी लगती है। तो हमारा ये cheela रेडी हो चुका है। इसे एक अलग प्लेट में निकाल लेंगे और इसी तरीके से सभी गुड़ के चीले को बना लेंगे। बहुत ही हेल्दी, बहुत ही कम टाइम में बनकर रेडी हो जाती है और खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। तो वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, thank you.